दोस्तों, अभी आप इस वीडियो को देखने के बाद MobiKwik फॉर बिजनेस और MobiKwik merchant अकाउंट आप खुद ब खुद बना पाएंगे और MobiKwik वॉलेट पे जो भी बैलेंस रहेगा या सुपर कैश कन्वर्ट करने के बाद जो भी बैलेंस आपको मिलता है वो बिल्कुल ही मुफ्त में आपके जो बैंक अकाउंट होगा ट्रांसफर कर पाएंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पार्थ, आप देख रहे हैं TECH2.O ऑफर जानते और आगे बढ़ते। तो चलिए अभी हम लोग क्या करेंगे, प्ले स्टोर के ऊपर जाएंगे और MobiKwik फॉर बिजनेस करके एक ऐप आपको मिल जाता है इधर। तो चलिए सर्च कर लेते हैं और देख लेते हैं MobiKwik फॉर बिजनेस। तो इधर जाके आपको सर्च कर लेना है, MobiKwik लिखते हैं और देखते आ जाइए। ये देखिए ऊपर आपको इस प्रकार के एक ऐप दिख जाता है MobiKwik फॉर बिजनेस। तो अभी आपको इसको इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए इंस्टॉल होते हैं तब तक वेट कर लेते आ जाइए। MobiKwik फॉर बिजनेस डाउनलोड हो जाने के बाद अभी हम लोग इसको ओपन करेंगे। और एक चीज़ आपको कहना चाहेंगे, अगर आप सभी ऑफर लूटना चाहते हैं MobiKwik के तरफ से, आपको एक वेरीफाइड agent के पास से ही MobiKwik merchant अकाउंट और बिजनेस अकाउंट बनाना चाहिए। और भी बहुत सारे दूसरे तरीका है जो यूट्यूब पे आपको मिल जाता है, बहुत सारे लोग आपको कांटेक्ट कर लेते हैं, MobiKwik अकाउंट बना लीजिए, आपको इतने पैसा देना पड़ेगा। उस प्रकार के कोई भी बात मैं इस वीडियो के अंदर आपको नहीं बताऊंगा, बहुत सारे अलग तरीका है। तो चलिए अभी हम लोग खुद ब खुद बनाना सीखेंगे। तो चलिए एंटर मोबाइल नंबर करते हैं, जिस नंबर से आपके पास पहले से ही है या नहीं है MobiKwik अकाउंट, तो पहले आपको MobiKwik अकाउंट खोलना पड़ेगा, उसके बाद ही आप बिजनेस अकाउंट खोल पाएंगे। तो चलिए अभी हम लोग इधर से एक नंबर उठा लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो आगे बढ़ जाने के बाद आपको एक ओटीपी मिलेगा, उस ओटीपी को आपको इधर सबमिट कर देना है। ओटीपी नहीं तो ऑटोमेटिक सबमिट हो जाएगा, ठीक है। तो ऑटोमेटिक सबमिट हो जाने के बाद अभी आपको क्या कर देना है, देखिए अभी आपको अपना जो फर्स्ट नेम है बिठा दीजिए। पैन कार्ड के हिसाब से बिठाइएगा, क्योंकि आपको इधर पैन कार्ड देना जरूरी है, पैन कार्ड देना मस्ट है, नहीं तो नहीं खुलेगा। खुद ब खुद अकाउंट खोलने जाएंगे, पैन कार्ड जरूरी है। तो एक रियल पैन कार्ड आपके पास होना चाहिए और उस पैन कार्ड की इमेज भी बाद में जरूरत होगा। तो चलिए अभी मेरा जो फर्स्ट नेम है इधर आपके सामने बिठा देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। आ जाइए, तो पार्थ लिख डालते हैं और आगे बढ़ते हैं। और इस प्रकार से फर्स्ट नेम बताया गया है। तो बाय प्रोसेसिंग नीचे देखिए और कुछ भी बात नहीं है, फर्स्ट नेम ही है। लास्ट नेम आपको बाद में बिठाना पड़ेगा, तो चलिए लास्ट नेम भी बिठा देते हैं। लास्ट नेम बिठाने के बाद नेक्स्ट कर जाते हैं। अभी आपको इधर एक शॉप नेम चूज करना पड़ेगा, तो चलिए इधर एक शॉप नेम भी चूज कर लेते हैं। तो पाल स्टोर कर देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, ठीक है। इस प्रकार से नेक्स्ट करेंगे और देखिए बिजनेस कैटेगरी के बारे में पूछेंगे आपके पास से, तो ऑटोमोबाइल इस प्रकार के बहुत सारे शॉप आपको इधर बताया गया है। अब किस प्रकार से काम करते हैं आपको पता चलेगा। मोबाइल रिचार्ज करते हुए मैं बहुत सारे, तो मोबाइल रिचार्ज के कैटेगरी के ऊपर सिलेक्ट कर लेते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। तो इसके बाद आपको नेक्स्ट करना है और पैन कार्ड के हिसाब से आपके पास जो भी डेट ऑफ बर्थ होगा पैन कार्ड के ऊपर लिखा होना चाहिए, तो उस डेट ऑफ बर्थ को आपको इधर सबमिट कर देना है। तो चलिए मेरा जो डेट ऑफ बर्थ है इधर सबमिट कर देते हैं और आगे बढ़ते आ जाइए।
अभी डेट ऑफ बर्थ डाल देने के बाद फिर से नेक्स्ट करेंगे और देखिए इधर आपको मेल फीमेल बताना होगा आपका जेंडर क्या है। तो चलिए मेल फीमेल भी बता देते, शॉप एड्रेस भी आपको बताना पड़ेगा, तो चलिए शॉप एड्रेस भी बता देते, आ जाइए। तो अभी शॉप एड्रेस बता देने के बाद अभी हम लोग फिर से नेक्स्ट करेंगे और नेक्स्ट करने के बाद देखिए home delivery yes I do, no I do, no I don't but I want, ठीक है। तो मोबाइल रिचार्ज का जो होम डिलीवरी होता है तो मुझे अभी तक पता नहीं है, तो नो I don't, ठीक है, होम डिलीवरी मैं नहीं करता। तो चलिए अभी हम लोग आगे बढ़ेंगे, तो नेक्स्ट करेंगे और देखिए मंथली सेल कितना है आपको बताना है। तो इधर आपका मंथली सेल दस हज़ार से पच्चीस हज़ार कर दीजिएगा, पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार कर दीजिएगा, इस प्रकार से। देखिए मैं इधर एक चूज़ कर लेता हूँ, मेरा जो मंथली सेल है पच्चीस हज़ार से पचास हज़ार कर देता हूँ। तो इसके बाद नेक्स्ट करके आगे बढ़ता हूँ, ठीक है। Do you want a loan for business, तो इसको अभी नो करके छोड़ दीजिए। एंटर आइडेंटिटी डिटेल्स, अभी आपको इधर से एक आइडेंटिटी डिटेल्स शो करना पड़ेगा। आइडेंटिटी डिटेल्स के अंदर आपको जो पैन कार्ड मिलता है, आपका खुद का पैन कार्ड अभी आपको इधर डाल देना पड़ेगा। तो चलिए एंटर पैन नंबर करने के बाद आपको इमेज भी डालना पड़ेगा, तो पैन नंबर डालते और आगे बढ़ते। तो अभी आप देखिए पैन नंबर डाल देने के बाद click your PAN card image, note image should be clear and readable. तो इमेज जो होना चाहिए परिष्कार होना चाहिए, देखने वाला होना चाहिए और रीडेबल होना चाहिए, ये जो पढ़ा जाए इस प्रकार के। तो इधर बताया गया है। अभी हम लोग क्या करेंगे, इधर एक इमेज खींचेंगे पैन कार्ड का, जो मेरा इमेज है खींच देते और देखते आ जाइए। तो अभी पैन कार्ड की इमेज लेने के बाद अभी आपको देखिए नीचे आपको enter bank details, click again करेंगे तो फिर से आपको वही फोटो दिखाया जाएगा। क्लिक अगेन करके अगर ये क्लियर नहीं है तो क्लिक अगेन करके फिर से एक बार पिक्चर लेके फिर से सबमिट कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए अभी इधर एंटर बैंक डिटेल्स के अंदर बैंक डिटेल्स डालेंगे। बैंक डिटेल्स अब पेमेंट्स बैंक भी है आपके पास, कोई सा भी एयरटेल का है, पेटीएम का है, बहुत सारे पेमेंट्स बैंक मिलता है, तो उस प्रकार के पेमेंट्स बैंक भी डाल देंगे, आपके नंबर के साथ लिंक है तो भी चल जाएगा। तो चलिए मैं इधर जाके एक पेटीएम पेमेंट्स बैंक डाल देता हूँ और आगे बढ़ जाता हूँ। आ जाइए, तो एंटर डिटेल्स करते हैं, name, enter account holder name, मगर इधर एंटर अकाउंट होल्डर नेम जब भी करेंगे ये ब्लॉक रहेगा, पहले से ही लिखा रहेगा क्योंकि आप पहले एंटर कर चुके हो आपका नाम। तो अभी क्या करेंगे, अभी एंटर अकाउंट नंबर करेंगे। अकाउंट नंबर पे आप अपना पेटीएम का नंबर दे सकते हैं, स्टेट बैंक कोई भी नंबर दे सकते हैं। तो चलिए दे देते हैं और आगे बढ़ जाते हैं। आ जाइए, अभी पेटीएम बैंक का अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड डाल देने के बाद कंटिन्यू करेंगे और आगे बढ़ जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और चेक कर लेते हैं सक्सेसफुल होता है या नहीं। तो अपलोड योर सेल्फी, अभी आपको क्या कर देना होगा, अभी आपको एक टेक सेल्फी करना है। आपका जो सेल्फी होगा सेल्फी खींच के अभी अपलोड कर देना है और आगे बढ़ जाना है। तो चलिए अभी हम लोग एक सेल्फी खींच लेंगे और आगे बढ़ जाएंगे टेक सेल्फी लेके। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आ जाइए।
अभी सेल्फी लेने के बाद आगे बढ़ जाते हैं और सबमिट, उस सेल्फी को सबमिट कर देने के बाद तुरंत ओपन हो गया है। तो अभी क्या करेंगे, अभी इधर आपको एक क्यूआर कोड मिलेगा, इस क्यूआर कोड को अभी आपको स्कैन कर लेना है और बिजनेस क्यूआर के तरह उसको इस्तेमाल करना है, वॉलेट बैलेंस को आप ट्रांसफ़र कर पाएंगे। तो चलिए अभी हम लोग चेक करेंगे क्यूआर कोड किधर मिलता है, आ जाइए देख लेते। अभी जब आप रिसीव पेमेंट के ऊपर टैप करेंगे, जिधर लिखा है यूपीआई, इसके ऊपर जब भी टैप करेंगे आपका बारकोड आपके सामने, क्यूआर कोड आपके सामने ओपन हो जाएगा। तो इस क्यूआर कोड को स्कैन करके अभी पैसा भेज देना है। तो आपके सामने करके दिखाते हैं वॉलेट मनी किस प्रकार से जीरो फीस पे ट्रांसफर हो जाता है। तो चलिए करते हैं और देख लेते हैं, आ जाइए। अभी हम लोग फिर से MobiKwik ऐप को ओपन करेंगे और ऐप को ओपन करने के बाद क्या करेंगे, देखिए अगर आपके पास बारकोड नहीं है तो दूसरे फ़ोन पे उसका पिक्चर ले लीजिए, नहीं तो डाउनलोड करके शेयर कर दीजिए। तो चलिए ऊपर देखिए स्कैन क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है, तो इस क्यूआर कोड को स्कैन कर लेते हैं और देखते आ जाइए। तो क्यूआर कोड स्कैन सक्सेसफुल हो जाने के बाद अभी देखिए कि स्टोर पे अभी आप भेज रहे हैं, ऊपर आपको दिखाया जाएगा और पूरे जो एड्रेस होगा दिखाया जाएगा। तो चलिए इधर जाके दस रुपये सेंड कर देते हैं। तो दस रुपये जब भी सेंड करेंगे अभी आपको इधर दोनों ऑप्शन ही दिख जाएगा। देखिए ऊपर वॉलेट बैलेंस का ऑप्शन दिखता है और नीचे देखिए यूपीआई का जो बैंक लिंक है उस प्रकार की यूपीआई पेटीएम पेमेंट्स बैंक का भी ऑप्शन दिख जाएगा। तो चलिए अभी नीचे आधार पेमेंट्स का भी ऑप्शन दिख जाता है। और एक चीज़ आपको कहना चाहेंगे, इंस्टेंट सेटलमेंट नहीं होता है तो अगले 24 घंटे के अंदर आपको ये मिल जाता है, अगर ये छुट्टी के दिन नहीं होता है। नॉन वर्किंग डेज पे आपको पेमेंट नहीं किया जाएगा। तो चलिए अभी दस रुपये पेमेंट कर देते हैं। मेक पेमेंट जब भी करेंगे, अगर आपको पिन सेट है तो पिन बिठा दीजिएगा तो हो जाएगा। तो चलिए पिन बिठा देते हैं और देख लेते हैं, आ जाइए। अभी देखिए फिर से आप मर्चेंट अकाउंट के ऊपर आ जाएंगे तो आपका जो पेमेंट रिसीव हुआ है, देखिए इस नंबर से पेमेंट रिसीव हुआ, दस रुपीज़ का पेमेंट रिसीव हो चुका है। तो देखिए अमाउंट सेटल्ड ऊपर जीरो रुपीज़ है, मगर आपको दस रुपये मिल चुका है। तो सेटलमेंट पे जब भी जाएंगे इधर दिखाया जाएगा, देखिए अभी थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे आ जाते हैं और इधर आपको एक मैसेज मिलेगा, देखिए money receive will be settle in your register account on the next day. इसके मतलब अभी आपको जो मनी रिसीव हुआ है ये आपको दूसरे दिन ही मिलेगा। तो वो जो दूसरे दिन वर्किंग डे होना चाहिए, संडे या सैटरडे होगा तो आपको मनी रिसीव नहीं होगा। तो 24 घंटे के अंदर आपको ये सेटलमेंट कर दिया जाएगा आपके बैंक पे, जो बैंक अभी आप लिंक कर चुके हैं। तो इधर मुझे अभी तक पता नहीं है, खुद ब खुद अकाउंट क्रिएट करेंगे तो आपको कितना ऑफर मिलेगा MobiKwik के तरफ से। अगर आप वेरीफाइड मर्चेंट के पास से बनाते हो तो आपको सभी ऑफर शायद मिल जाए, मगर इधर खुद ब खुद बनाओगे तो शायद आपको ऑफर ना मिले या ऑफर मिल भी जाए, ठीक है। तो खुद ब खुद बनाने की एक ही मकसद है हम लोगों का खुद ब खुद बनाएंगे तो आपके पास जो भी वॉलेट बैलेंस पड़ा हुआ होगा, वॉलेट बैलेंस को आप एक रुपये पड़ा हुआ होगा तो भी बिना चार्ज दे के अपने बैंक अकाउंट पे ट्रांसफ़र कर पाएंगे, ठीक है। तो सुपर कैश को कन्वर्ट करके जो आपको मिलता है छः रुपये सात रुपये, उसको ट्रांसफ़र कर पाएंगे अपने बैंक के ऊपर, कोई भी चार्जेस नहीं लगेगा। तो यही था आज के वीडियो। इस वीडियो का मकसद था आपके पास जो MobiKwik वॉलेट पे बैलेंस पड़ा हुआ है उसको ट्रांसफ़र करना। तो इस प्रकार के वीडियो रोजाना जानने के लिए चैनल पे जुड़ जाइए, सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और अपने दोस्त के साथ शेयर भी कर दीजिएगा। इस वीडियो को जरूर एक लाइक कर दीजिएगा। आज के लिए तो इतना ही। Thank you for watching this video. Take care, have a good day, bye bye.